हेलो दोस्तों, देखिए आज के डेट में मैं आपको एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूँ जो लगभग चार सौ रुपये से गिर के मात्र तीस रुपये के आसपास आ चुका है, तीस रुपये के आसपास, और ये लगभग दस परसेंट के हिसाब से भाग रहा है, बिल्कुल debt free, no pledge at all, कुछ भी नहीं। और ये स्टॉक दस दस परसेंट के हिसाब से भागना स्टार्ट कर रहा। तो क्या ये स्टॉक वापस अपने लेवल पे जाने की कोशिश करेगा? अगर ये तीस रुपये का शेयर कल के डेट में अगर सिक्सटी हो जाता है तो आराम से पैसा डबल। सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक फिर अगर वन ट्वेंटी के आसपास हो जाता है तो फिर आप सोच सकते हैं मतलब बहुत ऊपर जाने का चांस है यहाँ पर। तो यहाँ देखेंगे तो लगभग पहले तो ये स्टॉक ने लगभग जो है ढाई सौ रुपये के आसपास लेवल बनाया होगा इसने, ढाई सौ रुपये के आसपास। फिर इसमें बहुत बड़ी गिरावट है, गिरावट इतनी बड़ी आई कि ये एक लेवल बना दिया, कंसोलिडेट कर दिया। उसके बाद जब दूसरे बार स्टॉक चलना स्टार्ट किया तो लगभग इसने जो है चार सौ रुपये का लेवल बनाया, चार सौ रुपये का लेवल बनाया, देख सकते हैं चार सौ रुपये का लेवल बनाया। अब तीसरी बार जब ये, ये, ये स्टॉक जो है यहाँ पर देख सकते हैं गिरा है तो लगभग एक और लंबा लेवल बनाया इसने, कंसोलिडेट किया है ये स्टॉक, काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट किया। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अब कंसोलिडेट करने के बाद यहाँ देख सकते हो ये स्टॉक जो है वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। थोड़ा सा देखिएगा ये स्टॉक देख सकते हैं निचली स्तर से थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश की है। हालांकि इसका जो लो बनाया था बारह रुपये के आसपास था, मात्र बारह रुपये के आसपास इसने जो है पूरा एकदम लो बनाया था। और देखो मैं आपको बता दूं ये IT कंपनी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आप देख सकते हो लगभग आजकल के डेट में या कभी भी देखोगे तो IT सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिलता है। लेकिन ये जिस कंपनी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ ये लॉस मेकिंग कंपनी है। समझने की कोशिश करो, चार सौ रुपये से गिर के बारह रुपये तक आ चुका है, याद रखो। और लगभग अभी जो है तीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा सौ बार नहीं हज़ार बार सोच लो कंपनी में एंट्री लेने से पहले, क्योंकि भाई पेनी स्टॉक्स है, मल्टीबैगर स्टॉक्स है, बहुत लॉस में है ये कंपनी। समझने की कोशिश करो। ये कंपनी जो है टेक्नोलॉजी के लिए काम करती है। अब जैसे कि मान लेते हैं अगर आप शॉपिंग वगैरह काम करते हैं उसके लिए मान लेते हैं अगर आप कहीं पर भी ऑनलाइन ऑफलाइन बिग बाजार में, सिटी सेंटर में, मॉल में कुछ खरीदते हो, जब जैसे आप पेमेंट करते हो ना कार्ड वगैरह से या आप ऑनलाइन जो भी पेमेंट करते हो ना, तो ये ऑनलाइन पेमेंट के लिए जो है ये कंपनी काम करने की कोशिश कर रही है ज़्यादातर। है तो इसका सोर्स ऑफ इनकम और भी बहुत सारी चीज़ है इसके पास। ये कंपनी बताना चाहती है कि ये किसके लिए काम करे। पहले देखो टेक्नोलॉजी की दुनिया में लगभग जो है ये IT सेक्टर है, तो कंपनी यहाँ पर बता रही है कि भाई देखो हम जो है पेमेंट के लिए मेथड के ऊपर काम करते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बता रही है, सच एज यहाँ पर देख सकते हो लगभग ये कंपनी जो है, एक मिनट यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कंपनी बता रही है जैसे कि हम फोर जी के लिए काम करते हैं, वाईफाई के लिए काम करते हैं, स्मार्टफोन प्रिंटिंग के लिए काम करते हैं, स्मार्टफोन के लिए, स्मार्टफोन के लिए, ब्लूटूथ के लिए, नेक्स्ट जनरेशन एम पोस्ट के लिए कंपनी काम कर रही है, इन्हेंस कर रही है सारी चीज़ों को। सही है, बहुत ज़्यादा जो है एक मल्टीपल पेमेंट मेथड निकालने की कोशिश कर रही है। तो अब हो सकता है कि ये कंपनी चल जाए क्योंकि बहुत सारे पेमेंट मेथड अभी भी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट लगभग जितने भी भारतीय हैं या इंडिया में लगभग सभी लोग ऑनलाइन पेमेंट नहीं करते हैं। बहुत फिर भी रेशियो में देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं अभी भी जो लगभग ऑनलाइन पेमेंट नहीं करते हैं, लेकिन अगर वो करना स्टार्ट करेंगे तो और भी ज़्यादा जो है मतलब डिजिटलाइजेशन बढ़ जाएगा। और वही बता रही है कंपनी क्या करती है लगभग कि डेवलप वर्ल्ड पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब पेमेंट करने की जो तरीका है उसको और बहुत तरीके से इन्हेंस करती है, डेवलप करती है और मतलब ईजी करती है उस चीज़ को।
उसी तरीके से अब ये कंपनी जो है भारत में आई है डिजिटल बनाने के लिए, हालांकि और लगभग जो है ये बाहर देश में भी कंपनी जो है काम करने के लिए मतलब काम करती है। जैसे कि देखो जहाँ से कॉन्टैक्ट मिलता है वहाँ कंपनी चली जाती है काम करने से लिए। कंपनी का मेन मोटिव होता क्या है, प्रॉफिट। अब भाई तुम कहीं पर भी काम करो, बस प्रॉफिट होना चाहिए। उसी लिए कंपनी अब भारत देश में भी काम कर रही है बहुत तेज़ी से, ज़ोर शोर से। और कंपनी यहाँ पर वही बताने की कोशिश कर रही है, अगर आप देखोगे तो सारी जगह वही बता रही है कि मतलब कि जो भी है रियल टाइम पेमेंट ग्रोथ हो रहा है, उसके बाद और भी जितने भी नंबर हैं रियल ट्रांजेक्शन वो भी ग्रोथ वो भी बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मतलब कि जो मतलब पेमेंट करने का तरीका वो बढ़ता जा रहा है। वॉलेट जो है यहाँ पर मतलब वो भी लोग जो है मतलब खुद के पास वॉलेट रखना पसंद करते हैं, जो कि ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन होता है, उसको क्या कर रहा है, अडॉप्ट कर रहे हैं लोग, ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि भाई आप पैकेट पेमेंट ही ज़्यादा कुछ रहा है वहाँ। उसी तरीके से बताया रहा मनी रिसीव सेंट। तो कंपनी का नाम बता देता हूँ। अब देखो मैंने आपको बता दिया कि IT sector में कंपनी क्या काम करती है, IT sector में ये भी मैंने आपको बता दिया है कि नहीं, पेमेंट के लिए काम करना चाहती है। और भी बहुत सारे wifi, four G related, printing वगैरह या ब्लूटूथ से बहुत सारे रिलेटेड जो वर्क है ये कंपनी करती है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझा दिया। उसके बाद कंपनी भी मैं आपको दिखा देता हूँ, RS software यहाँ पर लगभग थर्टी वन रुपीज़ के आसपास देखने को मिला, दस परसेंट के आसपास ये स्टॉक अभी भागा है। और देख सकते हैं सर्किट में नहीं है, सर्किट में देख सकते हैं लगभग यहाँ पर टाइमिंग अगर देखिए तो कंपनी लगभग जो है यहाँ पर देख सकते हैं लगभग जो वन ओ क्लॉक के बाद ये जो है सर्किट लगना स्टार्ट हुआ। तो यहाँ से यहाँ तक लोग जब भी चाहे खरीद सकते थे, बेच सकते, कोई दिक्कत नहीं, आराम से, सही है। अभी देखोगे सुबेक्स भी मैंने आपको सिक्सटीन रुपीज़ पे बताया था, वो भी लगभग सेवेंटी एटी रुपीज़ के आसपास गया। अभी हालांकि थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिला। हाँ तो देखने को मिलेगा, अजीब है यार कि आप रिलायंस जैसे मतलब देख सकते हो इंडिया के सबसे बड़ी कंपनी लगभग एक साल में तीन परसेंट दे रही है, और सुबेक्स जैसी कंपनी आपको मान लेते हैं एक साल में आपका पैसा चार पाँच गुना कर रही है, तो क्या वो थोड़ा सा करेक्शन भी नहीं हो सकता है कि नहीं? अगर आपको नहीं लगता कि नहीं वो करेक्शन हो रहा है, वो अच्छी चीज़ नहीं है, तो आप रिलायंस खरीद लो, ज़्यादा बेटर रहेगा भाई, खरीद लो, है कि नहीं? तो मर्जी आपकी रहेगी यहाँ पर। और इसके वीकनेसेस भी मैं आपको बता रहा हूँ। कंपनी में लगभग एक ही चीज़ आपको पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। देखो कंपनी में नेगेटिविटी देखना कितना ज़्यादा नेगेटिविटी है। कंपनी लगभग 79 मतलब 80 करोड़ के आसपास है, 100 करोड़ भी नहीं है कंपनी का वैल्यू, आप सोच सकते हो। Market कैप काफ़ी मतलब बहुत छोटा है, बहुत छोटा, इतना छोटा मैं क्या ही बोल दूँ आपको, लगभग फेस वैल्यू पाँच रुपये के आसपास। हाँ ये चीज़ सही है, कंपनी ऑलमोस्ट Debt free देखने को मिल रही है, लेकिन केवल एक ही एडवांटेज देखने को मिले, बाकी सारे डिसएडवांटेज से यहाँ पर भरे हुए भरे हुए। कंपनी लगभग जो है मतलब ग्रो नहीं कर पा रही है, जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी गिरता जा रहा है। IT sector से ये कंपनी बिलोंग कर रही है अभी। कंपनी का अगर क्वार्टर एंड क्वार्टर रिजल्ट अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो, आपको बताया जा रहा है लगभग एवरी क्वार्टर में कंपनी को loss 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 and loss. हाँ लेकिन इस इस क्वार्टर में अभी अभी के क्वार्टर में कंपनी को लगभग देख सकते हैं 0.53 के आसपास ही लॉस हुआ है, लेकिन लॉस हुआ है भाई, याद रखो बहुत छोटा सा लॉस है। मतलब कंपनी चाहे तो नेक्स्ट क्वार्टर या अगले साल ये मतलब एक दो क्वार्टर के बाद कंपनी चाहे तो प्रॉफिट में भी आ सकती है, लेकिन फिर भी जो दिखाना है वो तो सही होना चाहिए ना भाई। कंपनी देख सकते हो बिल्कुल लॉस में ही चल रही है। प्रमोटर के पास यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग देख सकते हैं फोर्टी परसेंट की हिस्सेदारी है, फोर्टी परसेंट की हिस्सेदारी है, एक भी शेयर pledge नहीं है। ये एक और बड़ा एडवांटेज है, एक भी शेयर को pledge नहीं रखा गया है। फॉरेन वालों ने भी लगभग जो है दो परसेंट के आसपास माल खरीद रखा है, डोमेस्टिक वाले ने कुछ ही माल खरीद रखा है, बाकी पब्लिक के पास देखने को मिला जो कि सिक्सटी परसेंट के आसपास है। सारी चीज़ें नेगेटिविटी प्लस पॉजिटिविटी भी मैंने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश की है।
तो मैं आपको बोलूँगा सोच समझ के अपना डिसीजन लें, क्योंकि भाई ये स्टॉक मार्केट नहीं शॉक मार्केट है, कभी भी आपको शॉक दिया जा सकता है और भाई मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। तो मैं आपको बोलूँगा अगर आपके पास मतलब उतना ज़्यादा ये नहीं कि मैं, मैं, मैं बड़ा रिस्क नहीं लेना चाहता, तो मैं आपको बोलूँगा कि अच्छे स्टॉक्स में खरीदो, ज़्यादा बेस्ट हो गया, और रिस्क अपने हिसाब से लें। तो ये डिसीजन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आप क्या करोगे। हालांकि मेरा काम केवल आपको नॉलेज देना था, एजुकेशन देना था, कौन से स्टॉक्स में क्या हो रहा नहीं हो रहा करके, ये केवल मेरा काम मैं आपको बताना था, बाकी आप खुद ही देख सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, सही है। N S C, B S C, mutual fund कुछ भी यहाँ पर खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ जो यहाँ चार्जेस वगैरह होते हैं बहुत छोटे हैं भाई। डीमेट अकाउंट तो फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने के लिए मिलता है। और देखो मेरे हिसाब से आपको कहीं और अनजान जगह डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करना चाहिए, मतलब फ्रॉड भी हो सकता है। एंजल देखो अब एंजल वन बन चुका है, ये और भी बड़ी कंपनी बन चुकी है यहाँ पर। यहाँ पर लगभग जो है एक वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है कि कौन सा स्टॉक खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, सारी चीज़ आपको बताई जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।